बाबा, रुको एक मिनट।
हाँ बिटिया, बताओ क्या हुआ?
बाबा, ये पूजा का धागा और रोली तो घर पर ही भूले जा रहे थे।
ओहो, सच में, मैं तो पूजा का सामान बिल्कुल भूल ही गया था। लाओ, इस थैले में रख दो ये सब।
हाँ, ये लो बाबा, और अब जल्दी से जाकर नया auto rickshaw घर लेकर आओ। और हाँ, साथ में लड्डू लाना मत भूलना।
हाँ हाँ मेरी अम्मा, ज़रूर लेकर आऊँगा।
मोहन राजनगर में रहता था और रिक्शा चलाकर अपने परिवार का पेट पाल रहा था। परिवार में मोहन, मोहन की पत्नी बिमला और सात साल की बेटी पिंकी थे। मोहन बहुत मेहनती था, साथ ही बहुत ईमानदार और समझदार भी। दिन भर मेहनत करके जो भी कमाता, उसे बड़ी ही होशियारी से खर्च करता था। वो चाहे जितना भी कमाए, कुछ न कुछ पैसे बचाता ज़रूर था। इस तरह कुछ पैसे जोड़कर अब मोहन एक नया auto rickshaw खरीदने जा रहा था। हालाँकि कुछ लोन भी लेना पड़ा उसे, लेकिन उसे विश्वास था कि वो सब संभाल लेगा।
सर, मैं आ गया। आ, वो मेरा ऑटो। हाँ हाँ आ जाओ। तुम्हारे सारे पेपर तैयार हैं, बस आकर साइन कर दो और फिर ऑटो की डिलीवरी ले सकते हो। बाकी आरटीओ से भी सारी फॉर्मेलिटीज पूरी हो चुकी हैं, तो तुम कल से ही सवारियाँ ले सकते हो। बस एक बात का ध्यान रखना। आ, किस बात का सर? भैया बस किश्तें टाइम से भरते रहना। जी जी सर, बिल्कुल सर, आप भरोसा रखिए, मैं कभी शिकायत का मौका नहीं दूँगा। तो फिर देर किस बात की, चलो मेरे साथ, तुम्हारा ऑटो तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है।
मोहन अपना नया ऑटो लेकर घर आ गया। वो बहुत खुश था। नया ऑटो देखकर पिंकी और बिमला भी बहुत खुश हुए। फिर रात के वक्त मोहन ने घर के बाहर ऑटो के पास ही अपनी खाट लगा ली। पिंकी भी वहीं पर आ गई और फिर दोनों काफ़ी देर तक नए ऑटो को निहारते रहे। अगले दिन सुबह सुबह ही मोहन अपना ऑटो लेकर निकल पड़ा। शाम होते होते उसने करीब सात सौ रुपए कमा लिए थे।
पहले तो पूरे दिन में बस तीन सौ या बहुत ज़्यादा हुए तो चार सौ रुपए ही बन पाते थे, लेकिन अब तो दिहाड़ी दुगनी हो जाएगी। अब अब घर चलता हूँ, लेकिन उससे पहले क्यों ना एक चाय पी लूँ।
ये सोचकर मोहन एक ढाबे पर पहुँचा और वहाँ उसने एक चाय ऑर्डर की। वो ढाबे के बाहर ही बैठ गया। उसकी नज़रें अब भी अपने नए ऑटो पर ही टिकी थी। कुछ ही देर में ढाबे वाला चाय लेकर आ गया।
लो भैया तुम्हारी चाय। लाओ भाई। अरे भैया ये ऑटो तुम्हारा ही है ना? इसे स्टार्ट ही छोड़ दिया क्या? है अब क्या कह रहे हो? ऐसा कैसे? अरे ये कैसे? लेकिन ये स्टार्ट कैसे हुआ? चाबी तो मेरे पास है।
मोहन के हाथों में ऑटो की चाबी थी, लेकिन फिर भी ऑटो स्टार्ट था। ये देखकर मोहन चौंक गया। वो चाय को वहीं छोड़कर फ़ौरन ऑटो की तरफ़ दौड़ा, लेकिन तब तक ऑटो अपनी जगह से आगे बढ़ने लगा था। मोहन और तेज भागा और किसी तरह ऑटो में चढ़ गया।
हे भगवान, अभी तो एक दिन भी नहीं हुआ और ये अभी से बिगड़ गया। अरे रुक जा भाई, चाबी तो लगाने दे, कहाँ भागा जा रहा है?
मोहन ऑटो को रोकने की पूरी कोशिश कर रहा था, लेकिन ऐसा कर नहीं पा रहा था। मोहन ने ऑटो को साइड में लगाने की भी कोशिश की, मगर ये भी नहीं हो सका। क्योंकि असल में मोहन ऑटो को लेकर नहीं, बल्कि ऑटो उसे लेकर जा रहा था। काफ़ी देर तक ऑटो इसी तरह अपने आप चलता रहा और फिर एक जगह जाकर रुक गया।
शुक्र है भगवान का, ये रुका तो सही।
मोहन ने चैन की सांस ली, तभी उसे किसी के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी।
बचाओ बचाओ, कोई तो बचाओ, मुझे कोई है कोई है यहाँ? है आ, कौन है भाई? आ, अरे और तुम कहाँ हो? भैया मैं इधर हूँ, यहाँ इस नाले में पड़ा हूँ, भगवान के लिए बच
उस आदमी का एक्सीडेंट हुआ था, जिसके चलते वो और उसकी गाड़ी गहरे नाले में जा गिरे थे। वो काफ़ी देर से वहाँ मदद के लिए चिल्ला रहा था। मोहन ने फ़ौरन उसकी जान बचाई और फिर उसे ऑटो में बिठाकर उसे अस्पताल ले गया। साथ ही उसके घर वालों को भी अस्पताल बुलवा लिया। जब मोहन वापस जाने लगा तो उस आदमी ने मोहन के हाथ में हज़ार रुपए थमा दिए।
रख लो भाई, तुमने आज मेरे लिए जो किया है, उसके आगे ये कुछ भी नहीं है।
मोहन घर वापस आ गया। आज उसकी अच्छी खासी कमाई हो गई थी। ये देखकर बिमला भी बहुत खुश हुई। लेकिन मोहन अब भी बहुत परेशान दिख रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसका ऑटो अपने आप उस जगह कैसे पहुँचा। फिर अगले दिन।
पिंकी जल्दी से खाने का डिब्बा तो ले आना।
ये लो बाबा, बाय। शाम को मेरे लिए फिर से लड्डू लाओगे ना?
हाँ ठीक है, ले आऊँगा बेटा।
मोहन ऑटो लेकर सीधा सरकारी कॉलेज के सामने जाकर खड़ा हो गया और सवारी का इंतज़ार करने लगा। तभी अचानक ऑटो फिर से खुद स्टार्ट हो गया।
अरे बाप रे, ये तो फिर से चालू हो गया। हे भगवान, पता नहीं आज कहाँ लेकर जाएगा।
मोहन ऑटो में ही बैठा था, लेकिन इस बार भी उसकी हर कोशिश बेकार थी। ऑटो एक फ्लाईओवर पर चढ़ गया जो अभी बन ही रहा था। मोहन ने रास्ता पहचान लिया और ज़ोर से चिल्लाया।
हे भगवान, ये फ्लाईओवर तो अभी पूरा भी नहीं बना। ये कमबख्त खुद तो गिरेगा ही, मुझे भी गिरा कर मारेगा। ए भाई, रुक जा रे, क्यों मेरी जान लेने पर तुला है? भगवान के लिए रुक जा। अरे कोई है, अरे कोई तो रोको इसे।
मोहन लगातार चिल्ला रहा था, तभी अचानक ऑटो खुद ही रुक गया। मोहन फ़ौरन ऑटो से नीचे उतरा और उसने देखा कि उसके ठीक सामने एक औरत उस अधूरे फ्लाईओवर से बस कूदने ही वाली थी।
अरे अरे बहन, ये क्या कर रही हो? नीचे उतरो, फ़ौरन नीचे उतरो तुम।
नहीं भैया, मर जाने दो मुझे, मेरे पास जीने की अब कोई वजह नहीं है।
देखो, परेशानियाँ सबके साथ होती हैं। सुनो, तुम सबसे पहले नीचे उतरो और मुझे बताओ क्या परेशानी है, मैं तुम्हारी मदद करूँगा।
वो महिला मोहन के समझाने पर नीचे उतर जाती है। असल में उस महिला की शादी एक हफ़्ते पहले ही हुई थी और एक दिन पहले ही उसने अपने पति को एक्सीडेंट में खो दिया था। वो हिम्मत हार चुकी थी, इसीलिए आत्महत्या जैसा कदम उठाने जा रही थी।
मोहन ने उसे बड़े ही प्यार से समझाया और फिर उसे सही सलामत उसके घर छोड़कर आया।
हे भगवान, मैं अगर हर रोज यही सब करता रहूँगा तो सवारियाँ कब उठाऊँगा? नहीं, इस ऑटो में ज़रूर कुछ गड़बड़ है। ऐसा करता हूँ, इसे एजेंसी लेकर जाता हूँ, वही इसका इलाज करेंगे और फिर ये अपनी मर्ज़ी नहीं चला पाएगा। हाँ, लेकिन पहले खाना खा लेता हूँ, बहुत भूख लगी है।
मोहन पास के ही एक घने पेड़ की छांव में अपना खाने का डिब्बा लेकर बैठ जाता है, लेकिन वो खाना शुरू कर पाता उससे पहले ही।
अरे अरे, ये क्या? लो, फिर से शुरू हो गया ये तो।
मोहन खाना छोड़कर फ़ौरन ऑटो में जाकर बैठ गया। ऑटो एक बार फिर बिना मोहन की मर्ज़ी के चलने लगा। ऑटो बहुत तेज़ी से जा रहा था, लेकिन इस बार मोहन रास्ता पहचानता था।
अरे, ये तो एजेंसी की तरफ़ ही जा रहा है। क्या बात है, लगता है इसने मेरी बात सुन ली। बस ये एजेंसी पर जाकर रुक जाए।
ऑटो जहाँ से खरीदा गया था, ठीक उसी एजेंसी के सामने जाकर रुक।
अब देख तू कैसे तेरा इलाज करवाता हूँ।
मोहन ऑटो से बाहर निकला और जैसे ही एजेंसी की तरफ़ मुड़ा, हक्का बक्का रह गया। एजेंसी में आग लगी हुई थी और बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी।
अरे ये क्या, ये आग? नहीं नहीं, इसे रोकना होगा, अभी रोकना होगा।
मोहन फौरन फायर ब्रिगेड को बुलवाता है और फिर किसी तरह आग को बुझाया जाता है। फिर एजेंसी का मालिक मोहन के पास आता है और उससे कहता है,
तुम ही मोहन हो ना? जी, मैं ही मोहन हूँ। मोहन, मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं कैसे तुम्हारा एहसान चुकाऊँगा। आज तुम ना होते तो सब बर्बाद हो जाता। जिस वक्त यहाँ आग लगी, एजेंसी उस वक्त बंद थी। अगर तुम वक्त पर फायर ब्रिगेड नहीं बुलाते तो आज सब बर्बाद हो जाता। आ, कोई बात नहीं सर, ये तो मेरी खुशकिस्मती है जो मैं ये सब कर पाया। आ, वैसे सर, मैंने अपना ये ऑटो आपके यहीं से लिया है, इसमें कुछ दिक्कत है, क्या आप इसे ठीक कर देंगे? हाँ हाँ, क्यों नहीं, आ, बताओ क्या परेशानी है? परेशानी ये है कि आपका ये ऑटो बड़ा ही मनमौजी है, खुद ही स्टार्ट हो जाता है, खुद ही चलने लगता है और फिर खुद ही रुक जाता है। मेरी तो ये सुनता ही नहीं। अरे ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो नामुमकिन है। सर मेरा यकीन कीजिए। अच्छा एक काम कीजिए, आप मेरे साथ चलिए, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है चलो।
एजेंसी मालिक ऑटो के पीछे वाली सीट पर बैठ जाता है। मोहन भी उसके साथ ही पीछे वाली सीट पर बैठने लगता है।
भाई तुम भी पीछे बैठोगे तो ऑटो चलाएगा कौन? मैंने आपको बताया तो सही, ये अपने आप ही चलता है सर।
मोहन और कुछ कह पाता है उससे पहले ही ऑटो खुद ही स्टार्ट हो गया।
अ, अरे ये ये स्टार्ट कैसे हो गया? इसे बंद करो भाई। ना ना सर, अभी तो आपने देखा ही क्या है, अब ये तभी रुकेगा जब इसकी मर्ज़ी होगी।
ऑटो पूरी रफ्तार से दौड़ने लगा था। एजेंसी मालिक की हालत खराब हो रही थी, लेकिन मोहन को तो जैसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा था, क्योंकि उसे तो इस सब की आदत जो हो चुकी थी। कुछ ही देर में वो ऑटो एक रेलवे क्रॉसिंग के पास जाकर रुक गया।
मोहन ऑटो से उतरकर इधर उधर देखने लगा। तभी उसे एक बूढ़ी महिला दिखाई दी जो पटरी पर बेहोश पड़ी थी।
सर, वो देखिए, हमें बचाना होगा उसे।
मोहन और उस एजेंसी के मालिक ने मिलकर उस बूढ़ी महिला को पटरी से उठाया और उसकी जान बचा ली।
अम्मा, ठीक तो हो? अम्मा, ऐसे क्यों पड़ी थी? घर कहाँ है तुम्हारा?
बूढ़ी महिला जैसे ही उन दोनों की तरफ घूमी, एजेंसी मालिक बुरी तरह से चौंक गया। असल में वो बूढ़ी महिला एजेंसी के मालिक की माँ थी जो काफी समय से लापता थी। एजेंसी का मालिक अपनी माँ को गले से लगाकर रोने लगा। फिर उसने मोहन को सारी बात बताई और उससे बोला,
एक ही दिन में तुमने दो बार मेरी मदद की है। मैं तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं चुका सकता। लेकिन हाँ, कुछ है जो मैं तुम्हारे लिए करना चाहता हूँ। आज से तुम ये ऑटो नहीं चलाओगे, अब तुम मेरी कार चलाओगे और इसके लिए मैं तुम्हें बहुत अच्छी तनख्वाह दूंगा। तुम्हारे ऑटो का लोन भी मैं माफ करवा दूंगा। सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन अगर मैं आपकी गाड़ी चलाऊंगा तो इस मस्त मौला को कौन चलाएगा? और ये नहीं चलेगा तो लोगों की मदद कौन करेगा?
एजेंसी मालिक मोहन की बात समझ चुका था और मोहन भी ये समझ चुका था कि उसके ऑटो में कोई खराबी नहीं है, बल्कि वो तो एक जादुई ऑटो है जो किसी सुपर हीरो की तरह सबकी मदद करने के लिए ही बना था। वाओ, ये लिपस्टिक कितनी सुंदर लग रही है मेरे फेस पर। हम्म, और ये आई शेडो, ये भी अच्छा है। बच्चे ड्रेस, हम्म, इसका कुछ करना पड़ेगा। अरे दीदी, ये ये क्या कर रही हो आप? इतनी सुंदर ड्रेस को क्यों फाड़ रही हो? चुप कर, ये मेरी ड्रेस है, मैं इसे फाड़ूं या सिलूं मेरी मर्जी। तू अपना मुंह बंद रख। मेरे कमरे में झाड़ू पोछा करने आई है ना, तो चुपचाप वही कर और जा यहाँ से। झाड़ू पोछा तो मैंने सुबह ही कर दिया था दीदी, मैं उसके लिए नहीं आई। तो फिर क्यों आई है यहाँ? वो दीदी, कल कॉलेज में फ्रेशर पार्टी है, तो पार्टी के लिए क्या आप मेरा मेकअप कर दोगी? <laughs> क्या कहा? मेकअप? उससे क्या होगा? तू काली कलूटी मेरे जैसी गोरी चिट्टी दिखने लगेगी क्या? और वैसे एक बात तो बता, तू पहनने वाली क्या है पार्टी में? वो माँ की एक साड़ी है मेरे पास, वही पहन लूंगी। सच में यार, तेरा कुछ नहीं हो सकता। एक तो ऐसी बकवास शक्ल, ऊपर से साड़ी। इससे अच्छा तो ये रहेगा कि तू फ्रेशर पार्टी में जा ही मत। ये तेरे लिए भी अच्छा रहेगा और मेरे लिए भी। इतना कहकर शैली कमरे से बाहर निकल गई। शैली और सोनी एक दूसरे की कजिन थी। सोनी शैली की बुआ की बेटी थी, जो पहले अपने पिता और फिर अपनी माँ शीला की मौत के बाद बिल्कुल अकेली पड़ गई थी। ऐसे में उसके मामा यानी शैली के पिता राजेंद्र ने सोनी को सहारा दिया और वो उसे अपने घर लेकर आ गए। उन्होंने सोनी का एडमिशन शैली के साथ उसी के कॉलेज में करवा दिया। लेकिन इस सब के बावजूद सोनी का अकेलापन अब भी दूर नहीं हो रहा था, क्योंकि वो अपनी मामी शालिनी और बहन शैली को फूटी आंख नहीं सुहाती थी। दरअसल सोनी का रंग थोड़ा दबा हुआ था, इस वजह से वो दोनों ही हमेशा उसका मजाक उड़ाया करती थी। मामी जी, मैंने नाश्ता बना दिया है, अब मैं जाऊं? क्यों, घर में बस नाश्ता ही बनाना होता है क्या? वो इतने सारे कपड़े पड़े हैं, उन्हें कब धोएगी? मामी जी, लेकिन मुझे तो कॉलेज कॉलेज जाना है।
उफ, शक्ल से तो मनहूस है ही, ऊपर से एक नंबर की कामचोर भी है ये लड़की। वैसे आज तो कॉलेज में फ्रेशर पार्टी है ना, तो तू वहां जाकर क्या करेगी? चल जाकर कपड़े धो। क्यों मामी जी, मैं क्यों नहीं जा सकती फ्रेशर पार्टी में? शैली दीदी तो कितनी देर पहले ही चली गई, आपने उन्हें तो एक बार भी नहीं रोका। अच्छा तो तू अब मेरी शैली की बराबरी करेगी? अरे उसके पैरों की जूती के बराबर भी नहीं है तू। जाके शक्ल देख अपनी आईने में। तुझे तो हमारा एहसान मानना चाहिए कि हम तुझे पाल रहे हैं, वरना तू तो किसी के सामने जाने के भी लायक नहीं है। अब अपनी औकात में रह और जाकर घर के सारे काम निपटा, समझी? ऐसा सोनी के साथ लगभग रोज ही होता था। कभी शैली तो कभी उसकी माँ शालिनी उसे उसके सांवले रंग रूप के लिए बातें सुनाने का एक भी मौका नहीं छोड़ते थे। इस सब से सोनी को बहुत रोना आता था, साथ ही उसे अपनी माँ की भी बहुत याद आती थी। माँ, तुम मुझे छोड़कर क्यों चली गई? तुमने तो मुझे कभी बदसूरत नहीं कहा, बल्कि मैं तो तुम्हारी परी बेटी थी ना, और तुम तो इतनी गोरी भी थी। फिर मैं ऐसी क्यों हूँ माँ, क्यों हूँ मैं ऐसी? <laughs> सोनी अपनी माँ की फोटो को गले लगाकर जोर जोर से रोने लगती है। तभी उसे एहसास होता है कि उस फोटो का फोटो फ्रेम कुछ टूट सा रहा था। सोनी उसे ठीक करने की कोशिश करती है, लेकिन वो ठीक होने के बजाय दो हिस्सों में टूट जाता है। सोनी ये देखकर चौंक जाती है कि उस फोटो फ्रेम के अंदर एक चाबी थी। अरे ये चाबी, ये किस ताले की चाबी है और ये माँ की फोटो के अंदर कैसे आई? तभी अचानक उसे कुछ याद आता है। अरे कहीं ये चाबी उस ताले की तो नहीं? सोनी फौरन वहां से उठकर अपनी माँ के पुराने संदूक के पास जाती है और उसे खोलती है। उस संदूक में सोनी ने अपनी माँ की चीजें संभाल कर रखी हुई थी। उस सामान में एक बॉक्स भी था जिस पर ताला लगा हुआ था। सोनी ने अपनी माँ के जीते जी वो बॉक्स कभी घर में नहीं देखा, लेकिन जब उसकी माँ की मौत हुई तो वो बॉक्स उसकी माँ के सामान से ही मिला। हालांकि उस वक्त सोनी उस बॉक्स पर लगे ताले की वजह से उसे खोल नहीं पाई, लेकिन अब उसके पास एक चाबी थी। सोनी फौरन उस चाबी से उस बॉक्स के ताले को खोलने की कोशिश करती है। अरे ये ये ताला तो खुल गया, लेकिन माँ ने इस चाबी को इतना छिपाकर क्यों रखा था? जरूर इसमें कोई खास चीज है। सोनी उस बॉक्स को खोलकर देखती है तो उसमें एक लाल मखमल के कपड़े में लिपटी हुई एक फेस क्रीम रखी हुई थी। ये ये तो वही फेस क्रीम है जो माँ हर रोज अपने चेहरे पर लगाया करती थी, पर माँ ने इसे इस बॉक्स में क्यों रखा, वो भी ताला लगाकर? सोनी उस बॉक्स को अच्छे से अलट पलट कर देखती है तो उस बॉक्स में से एक कागज भी निकलता है। वो एक चिट्ठी थी जिसे सोनी की माँ ने उसके लिए लिखा था। सोनी उसे खोलकर पढ़ना शुरू करती है। सोनी मेरी बच्ची, इस चिट्ठी के साथ जो फेस क्रीम तुम्हें मिली है ये कोई साधारण क्रीम नहीं है, बल्कि ये एक जादुई क्रीम है। तुम हमेशा मुझसे एक ही सवाल पूछती हो कि जब मैं इतनी गोरी हूं तो तुम सांवली कैसे? बेटा, आज मैं तुम्हें एक बहुत बड़ी सच्चाई बताने जा रही हूँ। सच तो ये है कि मैं भी तुम्हारी तरह ही बचपन से सांवली थी, मुझे कहीं जाना अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि सभी लोग मेरे सांवलेपन का मजाक उड़ाया करते थे। मैं सारा दिन अपने घर में ही बंद रहा करती थी, लेकिन फिर एक दिन मुझे ये जादुई फेस क्रीम मिली। इसे लगाते ही मेरा रंग रूप ऐसा बदला कि मेरी जिंदगी बदल गई। अब तुम भी बड़ी हो रही हो, मैं अब ये जादुई क्रीम तुम्हें देना चाहती हूँ, लेकिन इसके साथ ही एक बात और है जो तुम्हें जान लेनी चाहिए। सोनी की माँ उसे और क्या बताना चाहती थी ये सोनी नहीं जान सकी, क्योंकि इसके आगे चिट्ठी का कागज फटा हुआ था। अब क्या करूं, पता नहीं माँ मुझे क्या बताना चाहती थी। वो सब बाद में सोचूंगी, फिलहाल तो ये देखना चाहिए कि क्या सच में ये एक जादुई फेस क्रीम है। सोनी उस क्रीम को लेकर आईने के सामने जाती है और फिर थोड़ी सी क्रीम निकालकर उसे अपने चेहरे पर अच्छे से मलती है। इसके तुरंत बाद सोनी के आसपास कुछ चमक सी उठती है, जिसकी वजह से सोनी की आंखें बंद हो जाती हैं और फिर ये ये मैं हूँ? क्या सच में ये मैं ही हूँ? ये तो कमाल हो गया, ये तो सच में एक जादुई फेस क्रीम है। सोनी का चेहरा पूरी तरह से बदल चुका था। उसका चेहरा एकदम साफ और रंगत गोरी हो गई थी। इतना ही नहीं, उसके चेहरे पर खुद ब खुद ही हल्का मेकअप भी हो गया था। सोनी ने ध्यान दिया कि उस जादुई फेस क्रीम को लगाने के बाद वो बिल्कुल वैसी ही दिख रही थी जैसी कि वो हमेशा से दिखना चाहती थी। सोनी बहुत खुश थी। सुंदर दिखने की उसकी इच्छा आखिरकार पूरी हो गई थी। वो फौरन अपनी माँ की साड़ी पहनकर तैयार हुई और अपने कॉलेज की फ्रेशर पार्टी में पहुंच गई। पार्टी में अब तक सिर्फ शैली की ही चर्चा हो रही थी, लेकिन सोनी के वहां आते ही सबकी नजरें सोनी पर ही जा टिकी। रोहन, कहाँ जा रहे हो? चलो ना डांस करते हैं।
आ, नहीं, मेरा मतलब है अभी नहीं, थोड़ी देर में करते ना।
इतना कहकर शैली का अच्छा दोस्त रोहन वहां से चला जाता है और सीधा सोनी के पास जाकर उसे डांस के लिए पूछता है। ये देखकर शैली को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो कुछ नहीं कर पाती क्योंकि वो तो सोनी को पहचान ही नहीं पाई थी। दूसरी तरफ सोनी को पहली बार कहीं इतनी अहमियत मिल रही थी। वो रोहन के साथ काफी देर तक डांस करती है और फिर पार्टी के बाद वो वापस घर आ जाती है। घर आकर वो जैसे ही अपना मुंह धोती है तो उसका चेहरा पहले की तरह हो जाता है। अच्छा, तो इसका मतलब मुझे इस क्रीम को लगाने के बाद पानी से दूर रहना पड़ेगा। सोनी किसी को भी उस जादुई फेस क्रीम के बारे में नहीं बताती। वो घर से निकलने से पहले चुपचाप उस फेस क्रीम को लगा लेती और फिर वापस घर आने से पहले ही पानी से अपना चेहरा धो लेती। ऐसा कई दिनों तक चलता रहा, लेकिन फिर एक दिन कॉलेज के वॉशरूम में शैली ने सोनी को अपना चेहरा धोते हुए देख लिया। अब वो सारी सच्चाई जान चुकी थी। वो फौरन सोनी के पास जाकर गुस्से से बोली, अच्छा तो तुझे मुझसे इतनी जलन हो गई कि तू काला जादू करने लगी है। ठहर जा, आज मैं माँ से तेरी शिकायत करती हूँ, तेरा दिमाग तो वही ठिकाने पर लगाएंगे। नहीं नहीं दीदी, ये सच नहीं है, मैं कोई काला जादू नहीं कर रही। झूठ मत बोल, मैंने अपनी आंखों से देखा अभी, मुंह धोने से पहले तू कोई और थी। आपने जो देखा वो गलत नहीं है दीदी, लेकिन मेरा यकीन कीजिए, ये कोई काला जादू नहीं बल्कि ये सब मेरी माँ की इस जादुई फेस क्रीम का कमाल है। सोनी शैली को उस क्रीम के बारे में सब कुछ बताती है।
शैली फौरन सोनी से वो फेस क्रीम छीन लेती है और उसे अपने बैग में रख लेती है। दीदी, ये क्या कर रही हो आप? वो मेरी क्रीम है, मुझे वापस दो। चुप हो जा, इस दुनिया में कोई भी खास चीज तेरे लिए नहीं है, समझी ना? शैली वहां से चली गई और घर आकर उसने सबसे पहले अपने चेहरे पर उस फेस क्रीम को लगाया। वो पहले से ही गोरी थी, लेकिन फिर भी उसे तो और सुंदर दिखना था। क्रीम को लगाते ही वहां फिर से रोशनी हुई और शैली की आंखें बंद हो गई। इसके बाद आह, ये ये क्या हो गया मेरे चेहरे को? उस जादुई फेस क्रीम का शैली के चेहरे पर उल्टा ही असर हुआ। उसका रंग काला हो गया। ये देखकर शैली जोर जोर से रोने लगी। तब तक सोनी घर आ चुकी थी। उसने जैसे ही शैली का हाल देखा तो उससे बोली, आप परेशान मत हो दीदी, जाओ जाकर अपना मुंह अच्छे से धो लो, फिर सब पहले जैसा हो जाएगा। शैली ऐसा ही करती है। चेहरा धोते ही उसका चेहरा पहले जैसा हो जाता है। फिर वो उस क्रीम को सोनी की तरफ फेंकते हुए कहती है, ले तू ही रख अपनी ये बकवास क्रीम, मुझे नहीं चाहिए। सोनी अपनी क्रीम को वापस पाकर बहुत खुश होती है, लेकिन उसे ये समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उस फेस क्रीम का असर शैली पर उससे अलग क्यों हुआ। सोनी ने एक बार फिर उस क्रीम वाले बॉक्स को देखा तो उसमें से चिट्ठी का बचा हुआ हिस्सा भी बाहर आ गया। सोनी ने उसे पढ़ना शुरू किया। बेटा, इस फेस क्रीम का जादू ये है कि ये इंसान के मन की छाप उसके चेहरे पर ले आती है। याद रखना, जैसा तुम्हारा मन होगा इसे लगाने के बाद तुम्हारा चेहरा भी वैसा ही बन जाएगा। अब सोनी को उसके सवाल का जवाब मिल चुका था। साथ ही अब वो ये भी समझ गई थी कि सारी जिंदगी सुंदर दिखने के लिए अब उसे क्या करना है और क्या नहीं।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी कहानियां देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।